दोस्तों आजकल सभी लोग phone pe का इस्तेमाल ज़रूर करते हैं, आप लोग भी phone pe का इस्तेमाल ज़रूर करते होंगे। phone pe के माध्यम से आप किसी को भी पेमेंट कर सकते हैं, इसके अलावा बिल पेमेंट कर सकते हैं। साथ ही आप यहां पर phone pe में और भी ऑप्शन दिए गए हैं। दोस्तों phone pe को यूज करने के लिए आपको इसमें बैंक अकाउंट को link करना होता है या फिर आप इसमें डेबिट कार्ड को link कर सकते हैं और पेमेंट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक नया सर्विस phone pe में दिया गया है। आप लोग phone pe में credit card को ऐड कर सकते हैं और phone pe के माध्यम से कोई भी qr code को स्कैन करके credit card से ही पेमेंट कर सकते हैं। तो हम किस तरीक़ा से phone pe में credit card को ऐड करेंगे और इसके माध्यम से कोई भी qr code को स्कैन करके पेमेंट कैसे करेंगे, इस video में आपको हम डिटेल में बताने वाले हैं। आप लोग video को अंत तक जरूर देखिएगा, साथ ही लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों आप phone pe ऐप को ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद आपको इसमें credit card को ऐड कर लेना है। credit card को ऐड करने के लिए यहाँ पर प्रोफाइल का आइकॉन दिया गया है, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए जो भी आप बैंक अकाउंट को phone pe ऐप के साथ link करके रखा है यहाँ पर वह शो करता है। यहाँ पर देखिए लिखा है व्यू ऑल पेमेंट मेथड्स, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए यदि आपने phone pe ऐप में डेबिट कार्ड को link करके रखा है तो यहाँ पर वह शो करता है। यहाँ पर हमने बैंक ऑफ इंडिया का डेबिट कार्ड को link करके रखा है तो यहाँ पर वह शो कर रहा है। यहाँ पर phone pe में credit card को ऐड करने के लिए यहाँ पर ऐड न्यू पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको credit card का डिटेल फिलअप करना होगा, जैसे कि यहाँ पर कार्ड नंबर, इसके बाद यहाँ पर कार्ड का एक्सपायरी मंथ और ईयर, इसके बाद यहाँ पर सी we we number fill up करना है, जो कि कार्ड के पीछे में तीन अक्षर का सी वी we number लिखा हुआ रहता है। इसके बाद यहाँ पर देखिए नीचे में लिखा है ऐड ए निकनेम, ये ऑप्शनल है, इसको फिलअप करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए हम यहाँ पर credit card का डिटेल फिलअप कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमने credit card का डिटेल फिलअप कर दिया है। इसके बाद ऐड पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए प्रोसेसिंग हो रहा है, थोड़ा सा यहाँ पर वेट करेंगे। अब यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर ओ टी पी आएगा और यह O T P automatic fill up हो जाएगा। यहाँ देखिए मेरे पास ओ टी पी आ चुका है और यहाँ पर देखिए ओ टी पी ऑटोमेटिक यह फिलअप हो जाएगा।
अब यहाँ पर यह प्रोसेसिंग हो रहा है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आ गया सक्सेसफुली एडेड। अब यहाँ पर देखिए हमने जो H D F C bank का credit card को ऐड किया है यहाँ पर वह शो कर रहा है। तो इस तरीक़ा से आप लोग phone pe ऐप में credit card को link कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको जानकारी के लिए बता दें कि आप जो यहाँ पर credit card को link करेंगे, link करने पर आपके अकाउंट से दो रुपये यहाँ पर कट होता है, लेकिन बाद में यह रिवर्स हो जाता है और बाद में आपके अकाउंट में यह क्रेडिट कर दिया जाता है। चलिए दोस्तों अब आपको हम phone pe के माध्यम से qr code को स्कैन करके credit card से पेमेंट करके दिखाते हैं। दोस्तों हम यहाँ पर phone pe के qr code को स्कैन कर लेते हैं। अब यहाँ पर हम अमाउंट फिलअप कर लेंगे, हमें जितना भी रुपए पेमेंट करना है। चूँकि हमने यहाँ पर एक सौ रुपये का पेट्रोल लिया है तो हम यहाँ पर एक सौ टाइप कर लेते हैं। इसके बाद प्रोसीड टू पे पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर देखिए कई सारे ऑप्शन आ गया है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला तो ऊपर में ही शो कर रहा है H D F C bank का जो हमने credit card को link किया था यहाँ पर वह शो कर रहा है। देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है credit card. इसके बाद नीचे में देखिए जो भी आप डेबिट कार्ड या फिर बैंक अकाउंट को link करके रखा है यहाँ पर वह शो कर रहा है। चलिए अब यहाँ पर H D F C bank का जो हमने credit card को link किया है यहाँ पर C V V number fill up करना होगा। तो यहाँ पर देखिए लिखा है सी वी वी, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और आपका जो भी credit card का सी वी वी नंबर होगा आप यहाँ पर फिलअप कर लेंगे। सी वी वी नंबर कार्ड के पीछे में तीन अक्षर का लिखा हुआ रहता है। चलिए हम यहाँ पर फिलअप कर लेते हैं। इसके बाद पे पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आगे का प्रोसेस होगा, थोड़ा सा यहाँ पर वेट करेंगे। आप दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर प्रोसेसिंग हो रहा है। Please wait processing your request. यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेंगे। अब यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर ओ टी पी आएगा और यह O T P automatic fill up हो जाएगा। आपको ओ टी पी फिलअप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब दोस्तों यहाँ पर यह पेमेंट हो जाएगा, प्रोसेसिंग में है। देख सकते हैं यहाँ पे आ गया पेमेंट सक्सेसफुल। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आ गया पेड सक्सेसफुली। चलिए हम यहाँ पर डन पे क्लिक कर लेते हैं। तो दोस्तों इस तरीक़ा से आप लोग phone pe ऐप में credit card को link कर सकते हैं और उसके माध्यम से qr code को स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। मैंने आपको कंप्लीट प्रोसेस बता दिया है। आपके मन में कोई सवाल है तो comment करना मत भूलिएगा। साथ ही video को लाइक जरूर कीजिएगा। यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए। फिर मिलता है अगले video में, तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Bye, take care.